Hello friends, welcome to cricket helps. आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि chinaman कैसे फेंका जाता है बॉलिंग। ये आप देख रहे हैं कि मेरे हाथ में एक new ball है और हम बात करेंगे new ball से, क्योंकि टी ट्वेंटी का ज़माना है और आप जब भी एक स्पिनर होते हैं, हो सकता है आपको मैच में पहला ओवर फेंकने को मिल जाए। ये वीडियो को मैंने थोड़ा सा स्पीड स्लो कर दिया है ताकि आपको अच्छे से दिखे कि कैसे फेंकना है। तो अभी बात करते हैं chinaman गेंदबाजी की, चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देखा होगा कि लेग स्पिनर जैसे गुगली डालता है, पहले तो वो नॉर्मल सी leg spin डालता है, वही जब हाथ पीछे से आती है गेंद तो वो गुगली हो जाती है। सेम चीज़ है आपको leg left arm leg spinner के लिए, जिसको कि chinaman बोलते हैं। आप रिस्ट की पोजीशन देखो, वहाँ जैसे leg spin में गेंद पीछे घूमती है, पीछे से आती है, वैसे ही सेम होता है, बस हाथ का फ़र्क है। उसमें लेफ्ट हैंड आता है और उसमें राइट हैंड आता है। अभी फिर से हम लोग देखेंगे कि लेफ्ट हैंड से कैसे फेंक सकते हैं। तो अभी हम लोग देखेंगे कि लेफ्ट हैंड से अगर chinaman फेंकते तो कैसे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है कि आपको बॉल को पकड़ना कैसे है, आपकी ग्रिप बॉल पे कैसी होनी चाहिए, ये देख लीजिए आप अच्छे से, क्लोज व्यू देखिए आप कि ग्रिप कैसी होनी चाहिए, तभी आप बॉल को होल्ड कर पाओगे और एक अच्छे से फेंक पाओगे बॉल को। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो बॉल आपके हथेली में टच नहीं होना चाहिए। देखिए टच नहीं हो रहा है हथेली में, अगर आपको हथेली में बॉल टच रह गया तो बॉल आपके हाथ में ही फंस जाएगा और फिर आप एक अच्छे जगह पे बॉल नहीं फेंक पाओगे। तो पहले तीन उंगली से पकड़ना है और कोशिश करना है उसको उल्टाने का। इस चीज़ की ड्रिल आप अपने घर पे भी कर सकते हो। अगर आपके हाथ में एक गेंद रहेगी तो आप हमेशा रिस्ट को उल्टा के ट्राई करते रहोगे घर पे, एक फील लेने के लिए भी बहुत सारे क्रिकेटर ऐसा करते हैं। और अगर आप एक टी ट्वेंटी में गेंदबाजी कर रहे हो या टी ट्वेंटी खेल रहे हो तो हो सकता है आपका कैप्टन आपको पहला ओवर बॉलिंग करने को दे दे, क्योंकि एक chinaman बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है गेम का। आपने Kuldeep Yadav को तो देखा ही होगा। इसीलिए मैं आपको यही सलाह दूंगा कि उस रिस्ट पोजीशन पे काम करो और बॉल पे ग्रिप कैसे करना उस पर काम करो। और आप स्पॉट बॉलिंग कर सकते हो उसके लिए, ताकि आपका जगह मिल सके, ताकि आप मैच में जब भी डालो तो एक अच्छी जगह पे डाल सको। एक ही चीज़ पे मैं फोकस ये करना चाहूँगा कि आपके हथेली पे गेंद टच नहीं होना चाहिए। जब भी आप ग्रिप करो बॉल को, तभी आप बॉल हवा में अच्छे से फेंक पाओगे। रिलीज करने में बहुत ही सुविधा होगा अगर आपके हाथ में गेंद नहीं फंसती है तो। ये देखिए आप साइड ऑन व्यू देख सकते हो और आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो होपफुली आप मैच में बहुत अच्छा बॉल डाल पाओगे। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you.